Hello friends, M S electric work में आपका स्वागत है। फ्रेंड्स, आज आपको बताने वाले ओरिएंट कंपनी का geyser फ्रेंड्स देख सकते हैं। और यहाँ पे हम लोग बॉक्स को ओपन पहले कर लेते हैं और फ्रेंड्स देख सकते हैं इसमें हम लोग का दो पाइप दिया हुआ है और उसके बाद यहाँ पे एंगर फास्टनर भी दिया हुआ है, दो एंगर फास्टनर भी दिया हुआ है। उसके बाद और देख लेंगे geyser को निकाल के और इसमें क्या दिया हुआ है। तो देख सकते हैं यहाँ पे और कुछ नहीं है। और यहाँ पे देख सकते हैं पन्नी में जो है हम लोग का एक वारंटी पेपर दिया हुआ है और कुछ इसमें नहीं है। मॉडल में है कि बहुत सारा चीज़ नहीं आता है, किसी किसी मॉडल में पाइप भी नहीं मिलता है। तो फ्रेंड्स पहले हम लोग पन्नी और निकाल लेते हैं और उसके बाद हम लोग मेजरमेंट कर लेंगे और मेजरमेंट करके उसके बाद हम लोग तो फ्रेंड्स पहले हम लोग मेजरमेंट कर लेते हैं। तो फ्रेंड्स हम लोग ऐसे geyser उठा के और वो जो पेन और है आपके जो भी मार्कर है वहाँ पे हम लोग मार्किंग कर लेंगे, क्योंकि वजन में बहुत हल्का होता है, इसलिए हम लोग ऐसे नहीं तो आप निकाल के भी कर सकते हैं। तो ऐसे हम लोग आसानी से मार्किंग कर लेंगे दोनों साइड। तो फिर दोनों साइड हम लोग मार्किंग कर लिए हैं और उसके बाद जो ड्रिल है ड्रिल कर लेंगे। और उसमें दूसरा होल भी हम लोग कर लेंगे ऐसे। तो फिर देख सकते हैं हम लोग का ये हो गया है। और उसके बाद हम लोग एंगर फास्टनर लेंगे और फिर देख सकते हैं एंगर फास्टनर हम लोग यहाँ पे हम्बर की मदद से इसको हम लोग बराबर इसको ठोक देंगे, क्योंकि दीवार में चिपक जाना चाहिए। क्योंकि कभी भी हम लोग ड्रिल करने से पहले हम लोग एंगर फास्टनर का जो साइज है साइज हम लोग मेजरमेंट कर लेंगे, उसके बाद ही होल करेंगे, क्योंकि कमती होल नहीं होना चाहिए। एंगर फास्टनर जो है उससे थोड़ा सा ज़्यादा होना चाहिए। और फिर इस हम लोग ऐसे ठोक के उसके बाद जो हम लोग स्पैनर आपका है स्पैनर से इसको हम लोग टाइट कर देंगे, क्योंकि हम लोग अच्छा से टाइट कर देंगे तो वहाँ पे हम लोग अच्छा से जाम हो जाएगा। स्पैनर से आसानी से इसको हम लोग टाइट कर देंगे।
और दोनों जो हम लोग का एंगर फास्टनर है उसको टाइट कर देंगे। देख सकते हैं हम लोग का ये टाइट हो गया है। और उसके बाद हम लोग खोल देंगे इसको कि क्लैंप लग जाए, उसके हिसाब से हम लोग खोलेंगे। देख सकते हैं। उसके बाद हम लोग क्या करेंगे, geyser को उठा के वहाँ पे हम लोग एंगर फास्टनर है वहाँ पे हम लोग इसको फंसा देंगे। देख सकते हैं दोनों साइड में, क्योंकि लॉक उसमें बैठना चाहिए। वाशर हम लोग बाहर रखेंगे। तो देख सकते हैं। और उसके बाद क्या करेंगे, स्पैनर जो है स्पैनर से इसको अच्छा से टाइट कर देंगे दोनों साइड। तो फिर देख सकते हैं हम लोग का ये टांग दिया गया है। और उसके बाद जो हम लोग का पाइप जो है इसको हम लोग कनेक्ट कर देंगे। तो फ्रेंड्स यहाँ पे हम लोग देख लेंगे इन और आउट देख के, उसके बाद भी पाइप जोड़ेंगे। तो फ्रेंड्स देख सकते हैं यहाँ पे हम लोग पाइप लगाने से पहले थोड़ा सा उसका नल का पानी हम लोग चेक कर लेंगे, कौन सा इन का है कौन सा आउट का है, उसके बाद ही लगाएंगे। जो रेड उसमें कवर दिया हुआ है वो हम लोग का आउट का है, और जो देख सकते हैं ब्लू कलर का है वो हम लोग का इन का है। तो ऐसे हम लोग देख के ही, और उसमें पाइप कसने से पहले हम लोग पहले नल चेक कर लेंगे उसमें कि पानी आ रहा है किसमें और किसमें पानी नहीं आ रहा है। तो जो हम लोग को पानी आ रहा है वो हम लोग का इन हो गया। उसमें पाइप कसने से फ्रेंड्स उसके बाद क्या करेंगे, geyser में हम लोग खुद चालू करने के बाद पानी जब आउट करने लगेगा उसके बाद ही हम लोग ये पाइप कसेंगे, क्योंकि ज़्यादा हाइट पे टंकी नहीं रहता है तो हम लोग का टैंक टंकी जल्दी फुल नहीं होता है। इसकी वजह से तो फ्रेंड्स देख सकते हैं हम लोग का ये टंकी फुल हो गया है। उसके बाद हम लोग आउट पाइप कसे हैं टंकी फुल हो जाने के बाद। उसके बाद तो फ्रेंड्स इसको हम लोग लाइट मोड में लगा दिए हैं और इसको हम लोग चेक कर लेंगे। तो फ्रेंड्स देख सकते हैं यहाँ पे लाइट हम लोग का आ रहा है और थोड़ा देर वेट करने के बाद फ्रेंड्स हम लोग चेक करेंगे पानी। तो फ्रेंड्स देख सकते हैं हम लोग का पानी यहाँ पे हम लोग का सुसुम आ गया है। तो ऐसे आसानी से आप geyser इंस्टॉल घर पे कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स आप लोग को वीडियो अच्छा लगा तो लाइक करें और सब्सक्राइब करें, बेल आइकन घंटी दबाना ना भूलें। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।